हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। सो उम्मीद करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे और मेरी यही आशा है कि आप सभी के सिलेक्शन सेंट्रल यूनिवर्सिटी में हो जाए और आप किसी एक अच्छे यूनिवर्सिटी में जाकर अच्छी सी पढ़ाई करें और अपने फ्यूचर को बेहतर बनाएं। तो मैंने जो एग्ज़ाम प्रिपरेशन के दौरान जो स्ट्रेटजी रखी थी या कुछ जो प्रॉब्लम आते थे उसके बारे में बात करने के लिए आज मैं यहाँ खड़ा हूँ। तो चलिए कुछ अपने पर्सनल experience और कुछ बातें जो मैंने गलतियाँ करके सीखी हैं वो शेयर करता हूँ आपके साथ। तो सबसे पहली बात तो स्ट्रेटजी मतलब ये नहीं कि एकदम आपको जैसे कि सुबह उठे, एकदम उठते साथ ही आपको तीन चार घंटे के लिए बैठ जाना है, फिर आपको अपने आप को गैप ही भी नहीं देना है और फिर तुरंत कंटिन्यूअसली पढ़ाई करना है, खाना टाइम पे नहीं खाना है या फिर नींद प्रॉपर नहीं लेना है और या फिर ऐसी चीज़ें जो आप ज़बरदस्ती किसी दूसरे को देख के कर रहे हो वो बिल्कुल सही बात नहीं है। तो आपको करना क्या चाहिए, चलिए मैं थोड़ा आपको गाइड करने की कोशिश करता हूँ। तो बेसिकली आपको करना ये है कि आप अपने हिसाब से एग्ज़ाम जैसे जैसे करीब आता है तो एकदम से अपने आप को ड्रास्टिक ना बदलें। जो भी आपकी दिनचर्या है उसको वैसे ही चलने दें, बस उसको थोड़ा सा और स्मूथ बनाएं और स्पेसिफिक बनाएं। सपोज करिए कि आप जैसे पढ़ने के लिए सुबह उठते हैं, मान के चलिए छः बजे उठ गए या सात बजे उठ गए, जैसा भी है, तो उठते साथ ही सबसे पहले आप अपने आप को क्या रखिए, थोड़ा सा फ्रेशअप होइए। अगर आप थोड़ा इधर उधर वॉकिंग जाते हैं तो वॉक कर लीजिए, योगा करते हैं तो योगा कर लीजिए। उसको करने के बाद आप थोड़ा सा एक हेल्दी सा अगर आपको कुछ डाइट लेना है तो आप लीजिए और उसके बाद आप एक सिटिंग बैठिए। एक सिटिंग बैठने के समय में आपको पूरी मोबाइल वोबाइल कुछ भी ध्यान नहीं देनी है और आपको लगभग कांस्टेंट होकर 45 मिनट, 50 मिनट, एक घंटे तक पढ़ाई करनी है। और इस एक घंटे के दौरान आपको ऐसे इफेक्टिव वाली पढ़ाई कैसे करनी है इस पे मैं बात करता हूँ। इस दौरान आपको मोबाइल नहीं देखना है, पानी पीने नहीं उठना है, वॉशरूम नहीं जाना है और किसी से बात नहीं करना है, किसी से पूछना भी नहीं है कि ये कैसे कर रहे हो, वो कैसे कर रहे हो, कुछ भी नहीं पूछना है। एकदम कॉन्सेंट्रेट होकर कॉन्सेप्ट को बस आप समझने की कोशिश करें। नया तो इस दौरान बिल्कुल नहीं पढ़ना है आपको, तो उस कॉन्सेप्ट को समझिए। फिर आप थोड़ा सा पाँच मिनट के लिए फ्रेशअप होइए एक घंटे के बाद, फिर एक सिटिंग दीजिए और उसके बाद ये एक सिटिंग फिर से एक घंटे के लगभग होनी चाहिए या 45 से 50 मिनट का होना चाहिए। और इसके बीच में आपको कंसंट्रेट अगर इधर उधर हो रहा है तो फिर से आप पाँच मिनट को अपने आप को गैप दीजिए। तो लगभग तीन सिटिंग देने के बाद आप उठिए और उसके बाद जो भी आपका काम है थोड़ा बहुत इधर उधर का वो करिए, जिसमें लगभग आप एक से डेढ़ घंटा दीजिए। और एक से डेढ़ घंटे देने के बाद आपको क्या करना है, फिर से पढ़ाई में बैठना है।
और ये सब बातों में क्या है कि बार बार रिवीजन करना है। अगर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं तो क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करते चलिए साथ साथ में, लेकिन एग्ज़ाम जैसे जैसे करीब आएगा, दो या तीन दिन बचे होंगे, तो क्वेश्चन प्रैक्टिस थोड़ा कम करिएगा, क्योंकि अगर क्वेश्चन जब नहीं बनते हैं तो डीमोरलाइजेशन होता है कि हमसे ही क्यों नहीं बन रहा, तो उस समय के लिए थोड़ा कम करें तो ज़्यादा बेहतर है। बाकी लोगों की अलग अलग तरीके होते हैं। और उसके बाद एक ही चीज़ को अगर आपको ऐसा लग रहा है कि इस सब्जेक्ट मुझे और अच्छे से आता है, तो अपने आप से आप क्वेश्चन पूछिए, या फिर अपने आप को पूछिए कि क्या इतना अच्छा आता है कि तुम इसे पढ़ना नहीं चाह रहे हो, क्योंकि वही सब्जेक्ट आपका सबसे ज़्यादा गलती करवाता है। तो इन सब बातों को ध्यान रखना है। साथ ही साथ आपको ऐसा नहीं कि दस घंटे पढ़ाई करनी है, बारह घंटे पढ़ाई करनी है, एटलीस्ट आप दिन भर में आठ घंटे भी पढ़ते हैं, बहुत अच्छा है। और कैसे पढ़ते हैं कि एक एक सिटिंग में पैंतालीस पचास मिनट दीजिए, पाँच मिनट का गैप लीजिए, ऐसे कंटिन्यूसली सबसे सुबह में आप तीन सिटिंग दे सकते हैं, दोपहर में भी तीन सिटिंग दे सकते हैं, इवनिंग में दो सिटिंग दे सकते हैं, और पूरे दिन क्या किया उसको रिवाइज कर सकते हैं आप सोने से पहले। और साथ ही साथ अगर कुछ क्वेश्चन लगाना है तो वो कर सकते हैं, या फिर ऐसे नॉर्मली रिकॉल करना किया, ये वाली बात भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि पूरे दिन में क्या पढ़ा, अगर मैं याद करने की कोशिश कर रहा हूँ तो क्या मुझे याद आ रहा है, ये सारी बातें। और इस समय किसी से आपको एग्ज़ाम जैसे करीब आ रहा है, ज़्यादा पूछने की ज़रूरत नहीं कि तुम कैसे कर रहे हो। कोई अगर आपको ऐसे बोलता है कि मैंने तो इतनी पढ़ाई कर रखी है, मैंने तो पाँच बार रिवीजन कर रखा है, ध्यान ही ना दीजिए उनको। आप आपने जो कर रखा है आपने बेस्ट कर रखा है, क्योंकि आप उनका सुनेंगे आपका दिमाग उधर जाने की कोशिश करेगा, आपका दिमाग डरेगा, सहमेगा, तो उससे अच्छा है ऐसे लोगों से फ़िलहाल दूर रहें, अपने आप को थोड़ा आइसोलेट करें और अपना बेस्ट करने की कोशिश करें। तो सबसे बेस्ट क्या है, रिवीजन बार बार करना है, कॉन्सेप्ट पर ध्यान देना है, और अपने आप को जो चीज़ दिन भर में पढ़ा उसको रिकॉल करवाने की कोशिश करनी है, और कॉन्सेप्ट जो है उसको अप्लाई कर पा रहे हैं नहीं, ऐसे क्वेश्चंस को भी सॉल्व करने हैं। तो इस तरीके के बातों को ध्यान में रखते हुए और ऐसे लोगों से दूर रहना है जो आपको नेगेटिव कर रहे हैं। थोड़ा दिन भर में एक ऐसा काम करना है जो आपको बहुत ही अच्छा फील करवाता है या पॉजिटिव फील करवाता है। और बाकी आपने जो मेहनत की है डेफिनेटली वो रंग लाएगी दोस्तों, तो ज़्यादा परेशान ना होते हुए बस ये कुछ बातें हैं, ध्यान रखिए। ज़्यादा मैं भी नहीं बोलूँगा वरना आपको ऐसा लगेगा कि इतना ज़्यादा बातें हमसे अलग हो रही हैं तो फिर कैसे कर पाएंगे। तो आप ज़्यादा परेशान मत होइए, जो मैंने experience किया है बस उस चीज़ को मैंने आपके सामने रखा है। और जो चीज़ें मैंने गलती की थी, गलती ये भी होती है कि हम बहुत लोगों से पूछते हैं या बहुत लोगों की बात को ध्यान देते हैं कि वो क्या कर रहा है, वो कैसे पढ़ रहा है, उसने ये यूनिट पढ़ लिया, मैंने नहीं पढ़ा, कोई दिक्कत नहीं है। आपको टॉप नहीं करना है, मतलब इतना नहीं कि फर्स्ट रैंक आ जाए तो वो तो बात अच्छी है कि आपने अच्छी पढ़ाई कर रखी है तो डेफिनेटली आएगा, क्योंकि एक दिन में ये नहीं आने वाला है। लेकिन अभी कुछ चीज़ों को आपको ये सब ध्यान रखते हुए चलिए ताकि आगे आपको फ्यूचर में अच्छा हो। सो ऑल द बेस्ट दोस्तों, थैंक यू सो मच.